शैक्षिक सत्र 2020-21 के लिए सीमित पाठ्यक्रम। ये सीमित पाठ्यक्रम वर्ग आठवीं के इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र विषय से संबंधित है। स्टूडेंट्स, सीमित पाठ्यक्रम का तात्पर्य यह है कि वर्तमान में कोविड 19 को देखते हुए आपके पाठ्यक्रम को कुछ छोटा कर दिया गया है। वास्तव में जो सिलेबस बनता है उस उस सिलेबस के अंतर्गत जितने चैप्टर्स निर्धारित होते हैं उन सभी चैप्टर्स को परीक्षा की दृष्टि से पढ़ना जरूरी होता है। लेकिन अभी जो वर्तमान स्थिति है उसके अंतर्गत विद्यालय खुले हुए नहीं हैं और बच्चों को ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे पढ़ाई करनी पड़ रही है। कई बच्चे ऐसे हैं जिनके पास ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे पढ़ने के लिए भी साधन सुविधा उपलब्ध नहीं है। ऐसी स्थिति में झारखंड सरकार ने आप सभी के लिए कक्षा एक से लेकर आठ और नौ दस जो भी सिलेबस है, उससे आगे के भी जो सिलेबस हैं उसका, उसके लिए जो निर्धारित पाठ्यक्रम है उस पाठ्यक्रम में से कुछ चैप्टर्स को हटाया गया है। हटाने का तात्पर्य यह है स्टूडेंट्स कि परीक्षा की दृष्टि से उसकी तैयारी आप नहीं भी करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। बावजूद उसके यदि आप समूचे सारे चैप्टर्स को आप पढ़ते हैं तो वो अच्छी बात होगी, लेकिन यदि आप नहीं पढ़ पाते हैं, उन चैप्टर्स को आप छोड़ देते हैं तो भी कोई बात नहीं है, क्योंकि उन चैप्टर से आपको कोई सवाल पूछा ही नहीं जाएगा परीक्षा में। ठीक है, तो यहाँ हम बात कर रहे हैं सिर्फ क्लास आठ के इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र विषय के संदर्भ में, और दूसरे अन्य विषयों के बारे में जानकारी मैं इसके बाद दूसरे वीडियो के माध्यम से दूंगा। तो अभी वर्तमान में हम लोग देखते हैं कि जो इतिहास, भूगोल और नागरिक शास्त्र विषय हैं उनमें आपको कौन-कौन चैप्टर्स को छोड़ देना है और किन किन चैप्टर्स को आपको पढ़ना है। ठीक है स्टूडेंट्स, तो स्टूडेंट्स सबसे पहले आप देखिए भूगोल। तो भूगोल में टोटल चैप्टर्स की संख्या छः थी, है ना। तो छः में चैप्टर नंबर दो और चैप्टर नंबर पाँच, है ना, चैप्टर नंबर दो और चैप्टर नंबर पाँच को पूर्णतः विलोपित कर दिया गया है। पूर्णतः विलोपित का मतलब ये हुआ कि उसको आप नहीं पढ़िए। ठीक है, पहला चैप्टर जो संसाधन है इसको आप पढ़िए। दूसरा चैप्टर मृदा, जल, प्राकृतिक वनस्पति और वन्य जीवन संसाधन, इसको छोड़ दीजिए।
नेक्स्ट खनिज और शक्ति संसाधन को पढ़िए, कृषि को भी पढ़िए। उसके बाद जो उद्योग है उसको आप पूर्णतः विलोपित समझिए, उसको नहीं पढ़ना है। जो रेड में अंकित है उसको नहीं पढ़ना है, जो ब्लैक में अंकित है उसको पढ़ना है। और नेक्स्ट देखिए मानव संसाधन है ना, उसको भी पढ़ना है। तो कुल छह चैप्टर में चार पढ़ना है और दो नहीं पढ़ना है। ठीक है, अब आगे देखते हैं दूसरे विषय का। तो स्टूडेंट्स अब देखिए आपके समक्ष क्लास आठवीं का नागरिक शास्त्र विषय है। तो नागरिक शास्त्र विषय में कुल चैप्टर की संख्या है सात, और सात चैप्टर में टोटल चार चैप्टर को विलोपित कर दिया गया है, है ना। उसमें कौन-कौन चैप्टर को विलोपित किया गया है? पहला चैप्टर जो संविधान है उसको, तीसरा चैप्टर संसदीय शासन व्यवस्था, चौथा चैप्टर न्यायपालिका और पांचवा चैप्टर सामाजिक न्याय। तो पढ़ना कौन-कौन सा है? सिर्फ दूसरा चैप्टर, छठा चैप्टर और सातवां चैप्टर। दूसरा चैप्टर में क्या है? भारतीय संविधान के आधारभूत मूल्य। छठा चैप्टर में है आर्थिक क्षेत्र में सरकार की भूमिका और सातवां चैप्टर है सामाजिक समस्याएँ। ठीक है, तो ये हो गया आपके नागरिक शास्त्र का सीमित पाठ्यक्रम। ठीक है, अब आगे हम लोग इतिहास का देखते हैं। तो स्टूडेंट्स आप देखिए इतिहास में टोटल जो चैप्टर है उसकी संख्या है ग्यारह। अब ग्यारह में देखिए पहला चैप्टर को विलोपित समझिए, आधुनिक काल में भारत का इतिहास है ना, इसको पूर्णतः विलोपित, देखिए ये रेड कलर से ये अंकित कर दिया गया है कि इसको पूर्णतः विलोपित है ना, तो इसको छोड़ दीजिए। नेक्स्ट दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा चैप्टर को आप पढ़िए, है ना। व्यापार से साम्राज्य तक, ग्रामीण जीवन एवं समाज, उपनिवेशवाद एवं आदिवासी समाज, शिल्प और उद्योग, ये सभी पढ़ने हैं। नेक्स्ट इतिहास में और देखते हैं कि क्या है। तो स्टूडेंट्स देखिए छठा चैप्टर जो है अठारह की क्रांति, ये पढ़ना है। सातवां चैप्टर को विलोपित समझिए, ब्रिटिश काल में शिक्षा, इसको छोड़ दीजिए। उसके बाद आठवां और नौवां चैप्टर आपको पढ़ना है। दसवां और ग्यारहवां चैप्टर जिसमें कि राष्ट्रीय आंदोलन और झारखंड में हॉकी, इसको आपको पूर्णतः विलोपित समझिए और इसको नहीं पढ़ना है। और देखिए स्टूडेंट्स आप ध्यान से देखिएगा तो आपको जो है संदर्भ के रूप में लिख दिया गया है कि यदि विलोपित किया गया है तो क्यों किया गया है, क्या बाद में आपको कभी पढ़ने का मौका मिलेगा? जी हाँ मिलेगा। जैसे मान लीजिए दस नंबर चैप्टर, दस नंबर चैप्टर में लिखा हुआ है राष्ट्रीय आंदोलन, इसको अभी तो विलोपित कर दिया गया और आप पढ़ते हैं आठवें क्लास में तो देखिए लिखा हुआ है कक्षा दस में संबंधित विषय है। इसका माने जब आप क्लास टेन में जाएंगे तो उस समय आप इस दसवें चैप्टर का अध्ययन आप कर लेंगे, है ना।
अब देखिए, ग्यारहवें चैप्टर में लिखा हुआ है झारखंड में हॉकी, इसको पूर्णतः विलोपित किया गया है। तो इस संदर्भ में क्या लिखा हुआ है, हॉकी से जुड़ी जानकारी सामान्य रूप से भी दी जा सकती है। तो इस प्रकार से स्टूडेंट्स, आज मैंने आप सबको शैक्षिक सत्र 2020-21 के लिए जो पाठ्यक्रम को सीमित किया गया है सामाजिक विज्ञान कक्षा आठवीं का, उसको मैंने आपके समक्ष प्रस्तुत किया। नेक्स्ट इसके बाद मैं दूसरे विषयों के बारे में भी आपको जानकारी दूंगा कि कौन-कौन से चैप्टर्स आपको पढ़ने हैं और कौन-कौन से चैप्टर नहीं पढ़ने हैं। वैसे आप यदि सभी चैप्टर पढ़ने में सक्षम हैं, खुद से पढ़ सकते हैं और बहुत सी ऐसी सुविधा भी दी जा रही है ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, तो वो आप देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं, है ना। डीजी साथ पे भी जो कार्यक्रम आ रहे हैं, तो अभी वर्तमान अब तक किसी भी चैप्टर को पूर्णतः विलोपित समझ करके जो सामग्री नहीं भेजी जा रही थी, उसमें सभी सामग्री भेजी जा रही थी। तो आप यदि पढ़ पाते हैं तो बहुत अच्छी बात है। यदि आपके समक्ष कोई ऐसे व्यक्ति हैं जो आपको सहयोग कर रहे हैं तो वो भी अच्छी बात है, है ना। कोई यदि टीचर वीडियो बनाकर आपको भेज रहे हैं तो उसको भी, उसे भी आप देखिए। जो चैप्टर पूर्णतः विलोपित है, बावजूद उसके जानकारी की दृष्टि से वो आपको पढ़ना चाहिए, देखना चाहिए, है ना। और यदि किसी कारण से आप नहीं पढ़ पाते हैं तब भी कोई बात नहीं है। और एक बात मैं आपको बता दूं कि झारखंड सरकार के द्वारा आप लोगों के लिए सीमित पाठ्यक्रम जो है 2020-21 के लिए, वो सभी विषयों के लिए, सभी विषयों के लिए जारी कर दिया गया है। उसको आप खुद से भी देख सकते हैं। तो चूंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो उसको नहीं देख पाए हैं, तो एक छोटा सा वीडियो के माध्यम से मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूं एक विषय का। और इसको प्रस्तुत करने के पीछे उद्देश्य यही है कि आप जो मूल नोटिस जो निकला हुआ है, जिसमें सभी विषयों के बारे में सीमित पाठ्यक्रम दर्ज है, सीमित का पाठ्यक्रम का उल्लेख किया गया है, आपको उसी को देखना चाहिए, ठीक है। तब आपको किसी वीडियो की भी आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो ठीक है स्टूडेंट्स, क्लास एट के स्टूडेंट्स के लिए मैंने ये वीडियो जारी किया। और बाकी जो विभिन्न अलग-अलग क्लास हैं तो वे अपने अपने शिक्षकों से भी जानकारी ले सकते हैं कि कौन-कौन चैप्टर जो है विलोपित है, कौन-कौन सा चैप्टर आपको इग्नोर करना है। ठीक है स्टूडेंट्स, जय हिंद स्टूडेंट्स।